नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel पर।
आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे चापाकल के महत्व के बारे में, खासकर ग्रामीण क्षेत्रों में। चापाकल, जिसे हम हैंडपंप भी कहते हैं, ग्रामीण जीवन का एक अहम हिस्सा है। यह न सिर्फ पानी का स्रोत है, बल्कि यह ग्रामीण समुदायों की आर्थिक और सामाजिक जीवन में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो चलिए जानते हैं कि चापाकल क्यों इतना जरूरी है।
जानने से पहले आपसे एक छोटा सा निवेदन है, अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
सबसे पहले बात करें पानी की उपलब्धता की। ग्रामीण क्षेत्रों में पाइपलाइन से पानी की आपूर्ति हमेशा नहीं हो पाती। ऐसे में चापाकल एक ऐसा साधन है जो हर घर के पास आसानी से लगाया जा सकता है। चापाकल से लोग अपने घर के पास ही साफ और शुद्ध पानी पा सकते हैं, जिससे उन्हें लंबी दूरी तय नहीं करनी पड़ती। यह महिलाओं और बच्चों के लिए खासकर महत्वपूर्ण है, क्योंकि उन्हें पानी के लिए दूर दूर तक नहीं जाना पड़ता। दूसरी बात करें स्वास्थ्य और स्वच्छता की। चापाकल से साफ पानी मिलता है जो पीने के लिए सुरक्षित होता है। यह जल जनित बीमारियों को रोकने में मदद करता है, जो अक्सर गंदे पानी के कारण होती है। जब ग्रामीणों को साफ पानी मिलता है तो उनकी सेहत अच्छी रहती है और बीमारियों का खतरा कम हो जाता है। चापाकल का आर्थिक महत्व भी बहुत ज़्यादा है। चापाकल का पानी कृषि कार्यों के लिए भी उपयोगी होता है। किसान इसे सिंचाई के लिए उपयोग कर सकते हैं, जिससे उनकी फसलें बेहतर होती है। इसके अलावा चापाकल की स्थापना और मरम्मत से गांव में रोजगार के अवसर भी पैदा होते हैं। कई लोग इस काम में विशेषज्ञ बनकर अपनी रोजी रोटी कमा सकते हैं। अब बात करते हैं सामाजिक प्रभाव की। चापाकल गांव के लोगों को एकजुट करता है। यह एक ऐसा स्थान बन जाता है जहां लोग पानी भरने के दौरान मिलते हैं, बातें करते हैं और अपने रिश्ते को मजबूत करते हैं। यह ग्रामीण क्षेत्रों के विकास और सामाजिक ताने बाने को मजबूत करने में मदद करता है। चापाकल का पर्यावरणीय महत्व भी है। चापाकल का इस्तेमाल करने से बिजली या ईंधन की आवश्यकता नहीं होती, जिससे यह एक पर्यावरण अनुकूल विकल्प बन जाता है। तो दोस्तों, यह था चापाकल का ग्रामीण क्षेत्रों में महत्व। यह न सिर्फ पानी की आपूर्ति करता है, बल्कि स्वास्थ्य, आर्थिक विकास, सामाजिक संबंधों और पर्यावरण की सुरक्षा में भी अहम भूमिका निभाता है। अगर यह जानकारी आपको उपयोगी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें।
तो दोस्तों, यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। अगर आपका कोई सुझाव हो तो वह भी कमेंट सेक्शन में लिखें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अब अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।